Hello everyone, good morning all of you. Sandhya computer के यूट्यूब चैनल पर आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, आज अभी से अब देखें तो फ्रेंड्स आपके एग्ज़ाम यानी मात्र पाँच घंटों के अंदर आपके हाथों में पेपर होगा। तो फ्रेंड्स सभी के लिए हम कामना करते हैं कि आपका पेपर अच्छा हो, आपके परसेंटेज अच्छे बने। फ्रेंड्स अभी सुबह बज सुबह के सात बज के जा चुके हैं। फ्रेंड्स सभी को गुड मॉर्निंग। जल्दी से फ्रेंड्स जो भी स्टूडेंट अभी तक लाइव नहीं आए हैं जल्दी से लाइव आ जाइए। हमारे स्टूडेंट के लिए तो ऑलरेडी हमने ये पेपर टेस्ट लिया था, लेकिन ऐसे स्टूडेंट जिस जिन्होंने यहाँ पे ये टेस्ट नहीं दिया था और और भी फ्रेंड्स हैं जो हमारे यूट्यूब चैनल के साथ में जुड़े हुए हैं, उनके लिए फ्रेंड्स आज ये model paper काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको याद रखना है, अभी आपके पास में केवल तीन से चार घंटे का टाइम है, तो आप ये लाइव क्लास पूरी देखें ताकि इसमें महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो आप उसको मतलब जल्द से याद रखें। फ्रेंड्स मैं एक बात और बोल देता हूँ कि यहाँ पे आपको याद रखना है कि इस मॉडल इस model paper के अलावा और भी जो अपलोड करेंगे हम एक और अन्य model paper, तो उसको भी आप अवश्य देखें। फ्रेंड्स भले ही आपने ये पहले model paper देखा हुआ है, लेकिन एग्ज़ाम से पहले एक बार आपका रिवाइज हो जाएगा तो बहुत ही अच्छा आपके लिए होगा। तो फ्रेंड्स स्क्रीन के सामने फर्स्ट क्वेश्चन है, स्क्रीन के सामने फ्रेंड्स फर्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है, एफ ए टी का पूरा नाम लिखिए। यानी एफ ए टी का पूरा नाम पूछा जा रहा है, फुल फॉर्म पूछी जा रही है। तो फ्रेंड्स जल्दी बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। जल्दी फ्रेंड्स कमेंट कीजिए। वेरी गुड, बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे कमेंट कर रहे हैं। सुबह के सात बज के जा चुके हैं, अभी तक स्टूडेंट कम लाइव दिख रहे हैं। मतलब आपको याद रखना है कि आपके लिए अभी मात्र कुछ ही टाइम का समय बचा है और आप अभी भी अभी तक लेट कर रहे हो तो ये अच्छी बात नहीं है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, एफ ए टी का पूरा नाम लिखिए। File adapter table, find adapter table, file allocation table या फाइंड अलोकेशन टेबल। जल्दी बताइए फ्रेंड्स, जल्दी कमेंट आने चाहिए। यहाँ पे स्टूडेंट के कमेंट आ चुके हैं। बिल्कुल फ्रेंड्स यहाँ पे क्या हो जाएगा, फाइल अलोकेशन टेबल हो जाएगा। नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट आंसर होगा। जिस भी स्टूडेंट ने ये model paper देखा है यहाँ पे उनको देखने की जरूरत नहीं है, और जिसने नहीं देखा है उसको एक बार अवश्य देखा है। हालांकि फ्रेंड्स जो भी देखेगा उसके लिए फ्रेंड्स या तो रिवाइज होगा या उनके लिए नया होगा, लेकिन ये model paper बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन आ रहा है, सभी को गुड मॉर्निंग, जल्दी से आ जाइए लाइव। यहाँ पे question number two, MS Office द्वारा जारी किया गया तस्वीर। यहाँ पे फ्रेंड्स तस्वीर समझना आपको, एमएस ऑफिस द्वारा जारी किया गया तस्वीर एडिटिंग प्रोग्राम है।
तस्वीर एडिटिंग प्रोग्राम है? जल्दी बताइए फ्रेंड्स। एमएस ऑफिस द्वारा जारी किया गया तस्वीर एडिटिंग प्रोग्राम है MS Paint, MS Word, MS Picture Manager या उपरोक्त सभी। बिल्कुल यहाँ पे स्टूडेंट के आंसर आ रहे हैं। बिल्कुल फ्रेंड्स, इसका क्या हो जाएगा? एमएस पिक्चर मैनेजर यानी माइक्रोसॉफ्ट पिक्चर मैनेजर हो जाएगा। बिल्कुल यहाँ पे सी वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चन की ओर। बहुत ही Important question है फ्रेंड्स, कौन सी प्रोजेक्टर कनेक्टिविटी कंप्यूटर और प्रोजेक्टर के बीच इमेज अलग करता है? कौन सी प्रोजेक्टर कनेक्टिविटी जो कंप्यूटर और प्रोजेक्टर के बीच इमेज अलग करता है? Computer only, extend, duplicate on, duplicate या प्रोजेक्टर ओनली। जल्दी बताइए फ्रेंड्स, कमेंट कीजिए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो बिल्कुल फ्रेंड्स यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपको ध्यान रखना है फ्रेंड्स, यहाँ पे हो जाएगा नंबर बी हो जाएगा, एक्सटेंड हो जाएगा। यानी इसने पूछा है फ्रेंड्स से कि कौन सी प्रोजेक्टर कनेक्टिविटी जो कंप्यूटर और प्रोजेक्टर के बीच इमेज को अलग करता है, तो क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, एक्सटेंड हो जाएगा। नंबर बी यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे राइट आंसर दे रहे हैं। यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक्सटेंड हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ स्क्रीन के सामने प्रदर्शित है, निम्न में से कौन सा एक केबल का प्रकार नहीं है? बहुत ही Important question है फ्रेंड्स, जल्दी बताइए निम्न में से कौन सा एक केबल का प्रकार नहीं है? HDMI, USB, VGA या ECI। बिल्कुल यहाँ पे स्टूडेंट राइट आंसर दे रहे हैं। बिल्कुल यहाँ पे क्या हो जाएगा, चौथे का फ्रेंड्स नंबर डी हो जाएगा, ECI हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ECI, जबकि HDMI, USB और VGA ये सभी केबल के प्रकार होते हैं। HDMI का फ्रेंड्स पूरा नाम होता है high definition multimedia interface, USB का पूरा नाम होता है यूनिवर्सल सीरियल बस और VGA का पूरा नाम होता है विजुअल ग्राफिक्स एडेप्टर। क्या होता है फ्रेंड्स, विजुअल ग्राफिक्स एडेप्टर। लेकिन यहाँ पे ECI लिखा हुआ ये फ्रेंड्स केबल का प्रकार नहीं है। बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव स्क्रीन के सामने प्रदर्शित हो गया है। सभी फ्रेंड्स को गुड मॉर्निंग, आप सभी को एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक। उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स आपका एग्जाम काफ़ी अच्छा हो और फ्रेंड्स आपके अच्छे परसेंटेज बने, हम यही कामना करते हैं। Sandhya Computer Center की ओर से आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएँ। आप एग्जाम निश्चिंत दे के आइएगा, बिल्कुल आपके लिए बहुत ही अच्छा पेपर आएगा, आप सभी क्वेश्चन का राइट आंसर देंगे। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फाइव, ईमेल संदेश बनाने की शॉर्टकट की है control shift P, control shift N, control shift O या कंट्रोल शिफ्ट एम।
जल्दी फ्रेंड्स कमेंट कीजिए। यहाँ पे स्टूडेंट के कमेंट आने लग गए हैं। बिल्कुल फ्रेंड्स जल्दी बताइए फ्रेंड्स क्या होगा। यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए जो ऑप्शन नंबर डी पे लिखा हुआ है कंट्रोल शिफ्ट एम, ये न्यू ईमेल बनाने के लिए शॉर्टकट कुंजी का उपयोग करते हैं। कंट्रोल शिफ्ट एम फ्रेंड्स यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी तरह बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चन की ओर। निम्न में से कौन सा एक आउटलुक अकाउंट का प्रकार नहीं है? बहुत ही Important question है। निम्न में से कौन सा एक आउटलुक अकाउंट का प्रकार नहीं है? माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज, POP3, IMAP या स्टैंडर्ड। जल्दी फ्रेंड्स कमेंट कीजिए क्या होगा इसका राइट आंसर। बिल्कुल स्टूडेंट यहाँ पे आंसर दे रहे हैं। यहाँ पे आपको याद रखना है नंबर जो डी पे लिखा हुआ है स्टैंडर्ड, ये कंप्यूटर अकाउंट का प्रकार होता है। ये फ्रेंड्स किसका प्रकार होता है? कंप्यूटर अकाउंट का प्रकार होता है। जबकि माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज, POP3 और IMAP ये सभी आउटलुक अकाउंट के प्रकार होते हैं। सभी फ्रेंड्स को गुड मॉर्निंग, जो भी अभी आए हैं उनको भी गुड मॉर्निंग। आप फ्रेंड्स इस पेपर को एक बार पूरा रिवाइज कर लेना ताकि एग्जाम में आपको अच्छी हेल्प मिल सके। VLC मीडिया प्लेयर है फ्रेंड्स, बताना है VLC मीडिया प्लेयर कंप्यूटर के अंदर क्या होता है? Operating system, antivirus program, application program या डेटाबेस। तो फ्रेंड्स आपको याद रखना है VLC मीडिया प्लेयर के माध्यम से जो हाई क्वालिटी के जो वीडियो सॉन्ग, ऑडियो सॉन्ग है उनको आ, लोड करने के लिए उपयोग में लिया जाता है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल यहाँ पे वो किसके अंदर आ जाएगा? एप्लीकेशन प्रोग्राम के अंदर आ जाएगा। इसी तरह बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चन की ओर। बहुत ही Important question है। क्वेश्चन नंबर एट के अंदर पूछा जा रहा है कंप्यूटर खराब या क्रैश होने की स्थिति में डेटा को पुनः प्राप्त करने हेतु उपयोग में लिया जाता है। कंप्यूटर खराब या क्रैश होने की स्थिति में डेटा को पुनः प्राप्त करने हेतु उपयोग में लिया जाता है। File store, recycle bin, system restore या उपरोक्त सभी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल यहाँ पे स्टूडेंट राइट आंसर दे रहे हैं, इसका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा फ्रेंड्स सिस्टम रीस्टोर हो जाएगा। आप किसी भी अपने डेटा का सिस्टम रीस्टोर पॉइंट बना के रखेंगे तो कभी भी कोई डेटा आपका मतलब कि कोई बाय मिस्टेक डिलीट हो जाता है तो सिस्टम रीस्टोर क्या वो डेटा आप पुनः प्राप्त कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन बहुत ही Important question है। एक वेब, एक बेसिक यूजर अकाउंट, एक बेसिक यूजर अकाउंट जिसके द्वारा अभिभावकीय नियंत्रण भी रखा जा सकता है। स्टैंडर्ड, एडमिनिस्ट्रेटर, ए व बी दोनों या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जल्दी बताइए फ्रेंड्स।
बिल्कुल यहाँ पे स्टूडेंट के कमेंट आ रहे हैं। यहाँ पे आपको याद रखना है नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा, स्टैंडर्ड हो जाएगा। बेसिक अकाउंट फ्रेंड्स कौन सा होता है? स्टैंडर्ड अकाउंट ही होता है। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन स्क्रीन के सामने प्रदर्शित है। इलेक्ट्रॉनिक रूप में अश्लील जानकारी छापना किस प्रकार की धारा है? धारा 65, धारा 66, धारा 67 या धारा 43? बिल्कुल फ्रेंड्स यहाँ पे स्टूडेंट अलग अलग कमेंट दे रहे हैं। बिल्कुल यहाँ पे क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, इलेक्ट्रॉनिक रूप में अश्लील जानकारी छापना बात हो रही है धारा फोर, यहाँ पे हो जाएगा धारा 67 हो जाएगा। क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, धारा 67 यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर होगा। देखिए फ्रेंड्स कंप्यूटर स्रोत कोड के साथ में छेड़छाड़ करना 65, कंप्यूटर हैकिंग या कंप्यूटर हैकिंग या क्रैकिंग के लिए फ्रेंड्स 66, इलेक्ट्रॉनिक अभिलेखों के साथ छेड़छाड़ करने के लिए 43 होता है। जबकि फ्रेंड्स आपको याद रखना है इलेक्ट्रॉनिक रूप में अश्लील जानकारी छापने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या हो जाएगा, धारा 67 हो जाएगा। आगे वाला क्वेश्चन है, एक वेबसाइट कंपनी पर विश्वास का प्रतीक है। सुरक्षित website, trust seal, bogus web bogus seal या उपरोक्त सभी। बिल्कुल फ्रेंड्स यहाँ पे क्या हो जाएगा राइट आंसर, स्टूडेंट के माध्यम से अलग अलग कमेंट आ रही है। यहाँ पे स्टूडेंट को राइट आंसर भी दे रहे हैं। बिल्कुल यहाँ पे स्टूडेंट अभी फ्रेंड्स जो भी है फ्रेंड्स यहाँ पे राइट आंसर आ रहा है आपके माध्यम से, क्या हो जाएगा, नंबर बी हो जाएगा, ट्रस्ट सील हो जाएगा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ट्रस्ट सील, इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी तरह फ्रेंड्स आगे वाला क्वेश्चन स्क्रीन के सामने प्रदर्शित हो गया है। निम्न में से कौन सा साइबर खतरा किसी वेबसाइट के आईपी एड्रेस के साथ छेड़छाड़ करके ट्रैफिक की अवैध वेबसाइट पर प्रेषित करता है? Trojan horse, denial of services, DNS poisoning या उपरोक्त सभी। जल्दी कमेंट कीजिए। सभी फ्रेंड्स को good morning, best of luck आपके एग्जाम के लिए। यहाँ पे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल यहाँ पे कमेंट आ रही है स्टूडेंट के माध्यम से, नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चन की ओर। साइबर थ्रेट का प्रकार नहीं है, इनमें से कौन सा एक साइबर थ्रेट का प्रकार नहीं है? वायरस, स्पाईवेयर, एंटीवायरस या पासवर्ड हमला।
बिल्कुल यहाँ पे स्टूडेंट के माध्यम से आंसर आ रहे हैं। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको याद रखना नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। एंटीवायरस साइबर खतरा नहीं होता है, ये फ्रेंड्स एक क्या होता है, साइबर सुरक्षा का प्रकार माना जाता है। इसी तरह फ्रेंड्स आगे वाला क्वेश्चन स्क्रीन के सामने प्रदर्शित है। क्वेश्चन नंबर चौदह, स्लाइड शो में अप्लाई की गई एनिमेशन की सूची को क्रमबद्ध तरीके से दिखाता है। Transition pane, animation pane, slide pane या उपरोक्त में से कोई नहीं। बिल्कुल यहाँ पे फ्रेंड्स क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? स्टूडेंट यहाँ पे आ रहे हैं आंसर, वेरी गुड, बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे राइट आंसर दे रहे हैं। क्या हो जाएगा? एनिमेशन पेन हो जाएगा। नंबर बी यहाँ पे बिल्कुल ही राइट आंसर होगा। इसी तरह बढ़ते हैं फ्रेंड्स आगे वाले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, वर्तमान स्लाइड से स्लाइड शो करवाने के लिए संक्षिप्त कुंजी है। वर्तमान स्लाइड से स्लाइड शो करवाने की संक्षिप्त कुंजी है F five, shift plus F five, alt plus F five या कंट्रोल प्लस एफ फाइव। जल्दी से फ्रेंड्स बताइए इसका क्या होगा राइट आंसर। यहाँ पे स्टूडेंट अलग अलग कमेंट आ रही है। बिल्कुल फ्रेंड्स यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, नंबर बी हो जाएगा, शिफ्ट के साथ में एफ फाइव हो जाएगा। इसी तरह फ्रेंड्स बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चन की ओर। विद्यमान सभी स्लाइडों को विद्यमान सभी स्लाइडों में एक जैसा प्रदर्शन आने के लिए उपयोग किया जाता है। बिल्कुल फ्रेंड्स यहाँ पे स्टूडेंट के माध्यम से आंसर आ रहा है। क्या होगा फ्रेंड्स इसका राइट आंसर? हाँ बिल्कुल फ्रेंड्स वेरी गुड। यहाँ पे क्या होगा फ्रेंड्स, नंबर सी हो जाएगा, डिजाइन टेम्पलेट हो जाएगा। क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। डिजाइन टेम्पलेट इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल ही राइट आंसर होगा। इसी तरह फ्रेंड्स बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चन की ओर। चार्ट एलिमेंट के पूर्वावलोकन तथा विजुअल स्टाइल के चयन करवाने के लिए किया जाता है। Shape fill, shape effect, shape style या शेप आउटलाइन। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जल्दी बताइए क्या होगा राइट आंसर। बहुत ही Important question है एग्जाम की दृष्टि से। बिल्कुल फ्रेंड्स स्टूडेंट यहाँ पे अलग अलग आंसर दे रहे हैं। क्या हो जाएगा, नंबर सी हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी शेप स्टाइल इसका बिल्कुल ही सही आंसर माना जाएगा। इसी तरह फ्रेंड्स बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चन की ओर। निम्न में से कौन सा एक एक्सेल चार्ट का प्रकार नहीं है? कॉलम, एरिया, स्कैटर या प्रोसेस। जल्दी पहचान कीजिए इनमें से कौन सा एक चार्ट का प्रकार नहीं है।
बिल्कुल यहाँ पे स्टूडेंट के माध्यम से करेक्ट आंसर आना स्टार्ट हो गया है। फ्रेंड्स यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्रोसेस हो जाएगा। प्रोसेस यहाँ पे किसी भी प्रकार का चार्ट का यहाँ पे टाइप्स नहीं माना जाएगा। इसी तरह फ्रेंड्स बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चन की ओर। कौन प्रदर्शित करता है कि चार्ट पर प्रत्येक डेटा सीरीज किस कलर में प्रदर्शित होगी, यानी उसका कलर कैसा दिखेगा, क्या होगा, ये फ्रेंड्स कौन तय करता है? Data series, legend, data labels या ग्रिड लाइंस। तो बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, नंबर बी हो जाएगा, लीजेंड हो जाएगा। लीजेंड फ्रेंड्स तय करता है कि डेटा के अंदर कौन सा कलर किस फील्ड में दिखेगा, ये सब कौन करता है, ये लीजेंड का कार्य होता है। किस क्रम में मतलब कौन सा फील्ड कलर आपको करवाना है, ये सब यहाँ से कहाँ से होगा, लीजेंड लीजेंड से हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, लीजेंड दिखाता है चार्ट के अंदर कौन सा मतलब इसकी वैल्यू किस कलर में, ये सब लीजेंड का कार्य होता है। चलिए आगे वाला क्वेश्चन स्क्रीन के सामने प्रदर्शित है। एम एस एक्सेल के एक क्राइटेरिया के मिलने पर मैच करते हुए आइटम की गणना करता है। काउंट, कंसंट्रेट, ट्रिम या काउंट if. बिल्कुल फ्रेंड्स यहाँ पे आ रहे हैं राइट आंसर। बिल्कुल यहाँ पे क्या हो जाएगा, नंबर डी हो जाएगा, काउंट if हो जाएगा। क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, काउंट if हो जाएगा इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर। इसी तरह फ्रेंड्स बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 21, वर्कशीट के डेटा का विशेष क्रम में आयोजन करता है। वर्कशीट के डेटा का विशेष क्रम में आयोजन करता है, सबस्क्राइब, सुपरस्क्रिप्ट, बुलेट या सॉर्टिंग। तो बिल्कुल फ्रेंड्स यहाँ पे स्टूडेंट के माध्यम से राइट आंसर हो रहा है, क्या हो जाएगा, नंबर डी हो जाएगा, सॉर्टिंग हो जाएगा। आगे वाला क्वेश्चन स्क्रीन के सामने प्रदर्शित हो गया है। पैराग्राफ की प्रत्येक लाइन को लेफ्ट राइट में समान मार्जिन देता है। कौन सा फ्रेंड्स अलाइनमेंट है जो दोनों साइड से सेम मार्जिन देता है? सेंटर, जस्टिफाई, लेफ्ट या राइट। तो बिल्कुल फ्रेंड्स यहाँ पे क्या हो जाएगा राइट आंसर, यहाँ पे फ्रेंड्स नंबर बी हो जाएगा, जस्टिफाई हो जाएगा। क्या हो जाएगा, जस्टिफाई हो जाएगा। कंट्रोल ई होती है सेंटर की, कंट्रोल जे होती है जस्टिफाई की, कंट्रोल एल होती है लेफ्ट की और कंट्रोल are होती है राइट की।
आगे वाला क्वेश्चन स्क्रीन के सामने प्रदर्शित है। दस्तावेज में नया पैराग्राफ दर्ज करने के लिए उपयोग किया जाता है। दस्तावेज में नया पैराग्राफ दर्ज करने के लिए उपयोग किया जाता है कंट्रोल, अल्ट, एंटर या एस्केप। तो बिल्कुल यहाँ पे स्टूडेंट के राइट आंसर आ रहे हैं। बिल्कुल फ्रेंड्स, कौन सी की है जो आपको नया पेज दर्ज करवाती है, यानी कि बात हो रही है फ्रेंड्स नंबर सी एंटर की। इसी तरह फ्रेंड्स बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 24, दस्तावेज में लागू की गई फॉर्मेटिंग को हटाता है। नंबर ए पे लिखा हुआ डिलीट, नंबर बी पे लिखा हुआ फॉर्मेट पेंटर, नंबर सी पे लिखा हुआ क्लियर फॉर्मेटिंग और नंबर डी पे लिखा हुआ है उपरोक्त सभी। तो जल्दी बताइए फ्रेंड्स 24 का क्या हो जाएगा राइट आंसर। बिल्कुल यहाँ पे स्टूडेंट राइट आंसर दे रहे हैं, क्या हो जाएगा? नंबर सी हो जाएगा, क्लियर फॉर्मेटिंग हो जाएगा। क्या हो जाएगा? क्लियर फॉर्मेटिंग हो जाएगा। इसी तरह फ्रेंड्स बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 25, हॉटस्पॉट के लिए किस कनेक्टिविटी की आवश्यकता होती है? ब्लूटूथ, इंफ्रारेड, वाईफाई या जीपीएस। तो फ्रेंड्स यहाँ पे सभी स्टूडेंट राइट आंसर दे रहे हैं। क्या हो जाएगा? नंबर सी हो जाएगा वाईफाई। यानी अगर आप हॉटस्पॉट कनेक्ट करना चाहते हो तो जिस फोन से डेटा को भेजना है उसके अंदर हॉटस्पॉट को ऑन करेंगे, और जिस मोबाइल को डेटा प्राप्त करना है, जिसके अंदर नेट चलाना है, तो उसके लिए अंदर का हमें क्या करना पड़ेगा? वाईफाई को ऑन करना पड़ेगा। फ्रेंड्स ध्यान रहे, वाईफाई का पूरा नाम होता है वायरलेस फिडिलिटी। इसी तरह फ्रेंड्स आगे वाला क्वेश्चन स्क्रीन के सामने प्रदर्शित है। रास्ता व दिशाओं को खोजने के लिए सहायक प्रोग्राम है ब्लूटूथ, जीपीएस, गूगल या गूगल मैप। बिल्कुल यहाँ पे स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं अलग अलग। यहाँ पे आपको याद रखना फ्रेंड्स नंबर डी हो जाएगा, गूगल मैप हो जाएगा। गूगल मैप फ्रेंड्स एक जीआईएस का उदाहरण है, जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम का उदाहरण माना जाएगा। बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चन की ओर। मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम का उदाहरण नहीं है एंड्रॉयड, लिनक्स, आईओएस या विंडोज फोन। जल्दी कमेंट कीजिए फ्रेंड्स, जल्दी क्या होगा इसका राइट आंसर। तो बिल्कुल फ्रेंड्स यहाँ पे राइट आंसर आना स्टार्ट हो गया है, लिनक्स हो जाएगा। बाकी एंड्रॉयड, आईओएस और विंडोज फोन ये तीनों मतलब मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम के उदाहरण माने जाएंगे। बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चन की ओर। पैन का जारी करने वाला पोर्टल है U I D A I, N U N V S P, N S D L या पी एस के। तो फ्रेंड्स आपको याद रखना है, बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर आ रहा है स्टूडेंट के माध्यम से। क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? एन एस डी एल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एन एस डी एल हो जाएगा। National security national security depository limited हो जाएगा। ठीक है, नेशनल सिक्योरिटी डिपॉजिटरी लिमिटेड इसका पूरा नाम हो जाएगा। तो सभी फ्रेंड्स अभी जो अभी बाद में लाइव आए हैं फ्रेंड्स वो यहाँ तक देखे, बाद में पूरा वीडियो आराम से देख लेना। सभी फ्रेंड्स को good morning, best of luck. आप अपने एग्जाम की तैयारी अच्छी की आपने, model paper से भी आपको काफ़ी अच्छा फ़ायदा मिलेगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन स्क्रीन के सामने है। ई पी डी एस के संदर्भ में एम एस पी का पूरा नाम क्या है? Support price, minimum support price, A व बी दोनों या उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आपको याद रखना है क्या हो जाएगा right answer, minimum support price हो जाएगा। इसी तरह फ्रेंड्स आगे वाले क्वेश्चन को देख लेते हैं। सभी फ्रेंड्स यहाँ पे कमेंट कीजिए जल्दी, क्या होगा इसका राइट आंसर। राजस्थान सरकार द्वारा चलित या जारी डिजिटल दस्तावेज प्रबंधक है। डिजिटल दस्तावेज प्रबंधक की बात हो रही है, यानी सभी स्टूडेंट यहाँ पे राइट आंसर आने चाहिए इस क्वेश्चन का। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको याद रखना है इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा राज ई वॉल्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? राज ई वॉल्ट इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चन की ओर। एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण जिसका उपयोग रिटेल स्थानों पर कार्ड भुगतान प्रक्रिया में किया जाता है, G I S, U S S D, P O S या ए ई पी एस। पहले फ्रेंड्स इन सभी का पूरा नाम देख लेते हैं। जी I S का फुल पूरा नाम होता है जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम। USSD का पूरा नाम अभी आपको डाला था unstructured supplementary service data. POS यानी पॉइंट ऑफ सेल, और एक है ए ई पी एस यानी Aadhaar enable payment system. But यहाँ पे पूछा जा रहा है एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण जिसका उपयोग रिटेल स्थानों पर कार्ड भुगतान प्रक्रिया में किया जाता है। तो आपको याद रखना है क्या हो जाएगा, पीओएस हो जाएगा, पॉइंट ऑफ सेल। क्या हो जाएगा? पॉइंट ऑफ सेल इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चन की ओर। बहुत ही Important question है, क्वेश्चन नंबर 32। एक खाली जगह नामित स्थान जहां फाइलों को संग्रहित किया जाता है। नंबर ए पे लिखा हुआ पोर्ट, नंबर बी पे लिखा हुआ वर्जन, नंबर सी पे लिखा हुआ फोल्डर और नंबर डी पे लिखा हुआ है उपरोक्त सभी।
तो फ्रेंड्स आपको याद रखना है इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक खाली जगह नामित स्थान जहां फाइलों को संग्रहित किया जाता है। फाइलों को संग्रहित करने वाला फ्रेंड्स आपको याद रखना है क्या हो जाएगा, फोल्डर हो जाएगा। क्या हो जाएगा फ्रेंड्स इसका राइट आंसर नंबर सी हो जाएगा, फोल्डर यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चन की ओर। डीएनएस का पूरा नाम लिखिए, जल्दी बताइए फ्रेंड्स, सभी स्टूडेंट इसका राइट आंसर देंगे। डीएनएस का पूरा नाम क्या हो जाएगा, डोमेन नेम सिस्टम। यानी कि फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डोमेन नेम सिस्टम हो जाएगा। नंबर डी यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चन की ओर। ईमेल में किस फोल्डर में अनसाय जंक मेल स्टोर होते हैं, ट्रैश, ड्राफ्ट, स्पैम या कंपोज? अभी बताया था फ्रेंड्स आपको ईमेल में किस फोल्डर के अंदर अनसाय जंक मेल स्टोर रहता है। बिल्कुल यहाँ पे बात हो रही है नंबर सी यानी स्पैम के बारे में बात हो रही है। बढ़ते हैं फ्रेंड्स अंतिम क्वेश्चन की ओर। इस model paper का सबसे अंतिम क्वेश्चन है आपके सामने प्रस्तुत है। बहुविकल्पीय प्रश्नों को जांचने के लिए किस युक्ति का उपयोग किया जाता है, ओसीआर, बीसीआर, एमआईसीआर या ओएमआर? तो फ्रेंड्स आपको याद रखना है इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा फ्रेंड्स क्या हो जाएगा, बहुविकल्पीय प्रश्नों को जांचने के लिए फ्रेंड्स क्या हो जाएगा, ओएमआर हो जाएगा, ऑप्टिकल मार्क रीडर हो जाएगा। क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, ऑप्टिकल मार्क रीडर इसका पूरा नाम हो जाएगा। फ्रेंड्स ये हम लेके आए थे आपके लिए 35 महत्वपूर्ण क्वेश्चन। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कीजिए। फ्रेंड्स मैं आपको बोल देता हूँ, जैसे आप पेपर देके क्लास से बाहर आएंगे, स्कूल से बाहर आ जाएंगे, तुरंत फ्रेंड्स 10 मिनट के अंदर आप कल वाले पेपर की अगर आंसर की देखना चाहते हैं तो अभी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि जैसे ही हम यहाँ पे एग्जाम आपका पूरा हो जाए तो तुरंत आपको यहाँ पे आंसर की के माध्यम से बता देंगे कि फ्रेंड्स आपके इतने राइट है इतने गलत है। ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं फ्रेंड्स एक कल एक नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।